आज हम स्टॉट करते हैं क्लास नाइन्थ के यूपी बोर्ट का प्रो सेक्षन का चेप्टर नमबर वन चेप्टर का नेम है टॉम सायर इसको राइट किये हैं मार्क ट्वेन यह कहानी एक छोटे बच्चे की है जिसके माता पिता मर चुके है और उसकी मौसी उसका लालन पाल करती है और बच्चा बहुत सरारती रहता है यही कहानी है चलिए देखते हैं और चलाग पीवन लड़का बहुत रहता है यही कहानी है चलिए हम कहानी को टेस्ट के माध्यम से देखते हैं कहानी का में हेडिंग यहां से स्टार्ट होता है अबाउर दे लेसन अबाउर लालन-पानन उसका करती है अपने पास रखती है तो लड़का बच्चे बहुत सरारती रहता है उससे कहानी है Tom Sire, Tom Sire was very naughty Tom Sire बहुत सरारती था naughty मतलब सरारती होता है he could not remain मतलब सरारती होता है he could not remain सरारत के फ़र लंग, लमबे समय तक वह लंबे समय तक बहुत समय तक बिना सरारत के नहीं रह सकता था His aunt उसकी मौसी loved him very much लंब प्रेम करती थी very much बहुत ज़्यादा उसकी मौसी उससे बहुत प्रेम करती थी बट लेकिन she always wanted to punish him for his mischiefs so बट लेकिन she always हमेशा wanted चाहती थी punish करना मतलब सजा देना चाहती थी him उसे लेकिन उसकी मौसीव उसे हमेशा सजा देना चाहती थी for क्योंकि for his mischief उसके गल्थी के लिए उसके सरारत के लिए so that ताकि he may not be spoiled इसवाल मतलब खराब होना या बिगड़ जाना ताकि वह खराब नहों सके बट लेकिन tom was very clever लेकिन tom बहुत चलाग था some way कुछ तरीकों से आर या the other way दूसरे तरीकों से he escaped the punishment इसके मतलब बच जाता था punishment सजा से वह सजा से या दंड से हमेशा बच जाता था mischiefs of tom sire innocent मासूम mischiefs शरारत यह कहानी tom sire की मासूम सरारत से भरी हुई है and or the corrective method मतलब corrective सही method धंग से adopted स्विकार की जाती है बाई ही जान और सही तरीके से उसके मौसिक द्वारा उसको क्या किया जाता है स्विकार किया जाता है the story is full of wit and humor story कहानी फूल भरी wit बुद्धिमता से और humor हास से यह कहानी बुद्धिमता और हास से भरी हुई है tom s parents or dads parents मतलब tom की माता पिता मर चुके है he's aunt उसकी मौसी bring him up उसकी मौसी अपने पास लाती है she is fond of him और उसकी सौकीन रहती है but लेकिन she is strict as tom is naughty string मतलब कठोर what time की प्रती कठोर रहती है tom is not जैसा की time सरारत है what time की सरारत की प्रती क्या रहती है कठोर he is always up to some mischiefs always मतलब हमेशा some mischiefs मतलब कुछ वह हमेशा कुछ न कुछ सरारत करता रहता है let us find out what types of mischiefs he get into let us आओ हम ग्याद करें कि किस टाइब काम सरारत वह करता है चलिए main main section हमारा यहां से start होता main कहानी this is tom sawyer मतलब उसकी मौसी यहां बुला रही है कि tom कहां हो सकता है tom no answer tom no answer tom no answer मतलब कोई उत्तर नहीं tom no answer मतलब उसकी मौसी tom tom बुलाती है लेकिन कहीं से कोई आवाज नहीं आती है उत्तर नहीं आता where can be he वह कहां हो सकता है aunt pali asked herself aunt pali some से पूछती है aunt pali some से पूछती है कि वह कहां हो सकता he must be somewhere here उसे यहीं कहीं होना चाहिए she went to the door door मतलब दरवाजा होता वह दरवाजे के पास गई looked, देखी out into the garden बगीचे में वह बगीचे में बाहर देखी and or then तब shouted again पुनह चिलाई tom tom no answer, कोई उत्तर नहीं the old lady ब्रिद महिला stood खड़ी रही देर, वहाँ थाट पुली ब्रिद महिला विचार पुरोक वहाँ खड़ी रही suddenly, अचानक she heard a sound behind her heard, मतलब सुनी sound आवाज behind her, अपने पीछे अचानक वह अपने पीछे आवाज सुनती है she turned around quickly मतलब जल्दी से quickly मतलब जल्दी से she turned, मतलब मुड़ी है वह जल्दी से मुड़ी है there was tom near the cupboard door tom नियर मतलब पास था cupboard मतलब अलमारी होता है door मतलब दरवाजा tom अलमारी के दरवाजे के पास था there was jam all around his mouth jam मतलब मुरबभा all around उसके चारो तरफ his mouth उसके मुखके चारो तरफ मुरबभा था what have you been doing तुम यहाँ क्या कर रहे थे aunt poly asked angrily angrily मतलब क्रोधित होते aunt pali क्रोधित होते हुए पूछी कि तुम क्या कर रहे थे when job tom did not answer job tom ने उत्तर नहीं दिया see went on went on का मतलब वो बोलती गई you have been stealing the jam again still मतलब चुराना jam मुरबभा again पुना तुम मुरबभा पुना चुरा रहे थे don't tell me मुझसे मत कहना that you haven't haven't तुम नहीं चुरा रहे थे क्या तुम नहीं चुरा रहे थे I told you hundred times to keep away from that cupboard I told you मैंने तुम से कहा है a hundred times सेकड़ो बार to keep away दूर रहने के लिए from that cupboard मैंने उस अलमारी से तुम्हें सेकड़ो बार दूर रहने के लिए Aunt Polly took her stick Aunt Polly अपनी छड़ी को लेती है and raised it high इसको उचाईयों तक उठाती है she was about to destroy Tom hard about to मतलब लगभा destroy मतलब कठोर्था Tom hard और Tom को कठोर्था से punish करने वाली थी सजा देने वाली थी look behind you auntie shouted Tom shouted चिलाया Tom चिलाया look behind you auntie मौसी पीछे देखो Aunt Polly look behind her Aunt Polly अपनी पीछे देखती है this was Tom Jones या Tom के लिए मौका था chance means मौका या अवसर he rushed out of the house वा गहर से बाहर दोड़ा rush मतलब दोड़ाया चलना होता he climbed over the fence climb मतलब चड़ गया over the fence चड़ दिवारी पर वा चरदिवारी पर चड़ गया soon जल्द ही he was far away जल्द ही वा बहुत दूर हो गया Aunt Polly was angry Aunt Polly क्रोधी थी but लेकिन she had to love लेकिन उनको हसना पड़ा he is a bad boy वा एक बुरा लड़का है she say to herself वा स्रम से बोली but लेकिन I love him मैं उसे प्रेम करती हूँ he is my poor dad sister वा मेरी बेचारी मरी हुई बहान का लड़का है and or I must look after him look after का मतलब होता है देखभाल मुझे उसकी देखभाल करने चाहिए I don't like to hit him hit मतलब होता punish मरना है मैं उसे मारना नहीं चाहती but लेकिन I have to लेकिन मुझे करना पड़ता है if यदि I don't punish him यदि मैं उसे सजा नहीं देती हूँ he will grow up lazy and weak lazy means alci weak means dust वो बड़ा होकर alci or dust बन जाएग yes must be strict मुझे कठोर रहना चाहिए this means कठोर Aunt Pali side Aunt Pali ने गहरी सासे लिया I shall have to punish him punish मतलब सजा दूँ मैं उसे सजा दूँगी for stealing the jam stealing मतलब चुराने के लिए the jam मतलब मुरबा मैं उसे मुरबा चुराने के लिए सजा दूँगी but how लेकिन कैसे I know मैं जानती हूँ tomorrow is Saturday मैं जानती हूँ कि कल सनिवार है and or there is no school on Saturday सनिवार को कोई स्कूल नहीं रहता है मतलब स्कूल बंद रहता है the boys have a holiday holiday मिन्स चुटी लड़कों के चुटी आ रहती है but I sell my Tom work लेकिन मैं Tom से कार कराऊंगी that will punish him यही वही उसके लिए सजा होगा the next day अगले दीन was Saturday सनिवार था अगले दीन सनिवार था the school was shut बिद्याले बंद था all the boys सभी बच्चे in the village गाउं में वर फ्री स्वतंत रहते सभी बच्चे या सभी लड़के गाउं में स्वतंत थे it was a beautiful day यह सुन्दर दिन था यह बहुत अच्छा दिन था the sun was shining शुर्च चमक रहा था and the birds were singing birds मतलब पच्ची singing मतलब चढ़िया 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 रही थी the trees पेड और flowers full looked दिखते थे so fresh बहुत ताजा and lovely pre पेड और फूल बहुत ताजा प्री दिखते से सुन्दर दिखते थे tom of course वास्तों में tom वास्तों में wanted to go for swimming tom वास्तों में चाहता था go जाने के लिए for swimming ताजने के लिए tom वास्तों में ताजना जाना चाहता था all the other boys were going all मतलब सभी other boys दुसरे लड़के were going सभी दुसरे लड़के जा रहे थे tom came sadly out of the house tom के मतलब आया study दुखी पुरुवग of the house घर से tom दुखी पुरुवग घर से बाहर आया in one hand एक हाथ में he held a long breast hold मतलब पकड़ना होता उसका second भार में he held a long breast वा एक लंबा breast पकड़ हुए था in the other दुसरे हाथों में he carried a bucket बकड़ मत means balty करिमटर लिये हुए था वा दुसरे हाथ में balty लिये हुए था which Joe was full of white was white was means सफेदी जो सफेदी सी भरी हुई थी his aunt उसकी मौसी was making him white was the fence मतलब चरदिवारी पर white was मतलब सफेदी उसकी मौसी चरदिवारी पुस्चे सफेदी करवा रही थी Tom looked sadly at the fence Tom looked देखा sadly मतलब दुखी पुरुवग at the fence चरदिवारी को Tom दुखी पुरुवग चरदिवारी को देखा how high it is यह कितना उचा है exclamation mark लगा है इसका मतलब हम इसको आश्चर के साथ बोलेंगे how high it is यह कितना उचा है how long it is यह कितना लंबा है he thought वस सोचा indeed वास्तों में the height of the fence चरदिवारी की उचाई was 9 feet 9 feet थे and और its length इसकी लंबाई was 30 yard 30 गस था Tom put his brush into the white wash Tom put रखा his brush अपने brush को into the white wash white wash means अपने brush को सफेदी में रखा he drew its slurry across the fence draw मतलब खीचना होता इसका second farm में खीचा slurry धीरे से across the fence मतलब चरदिवारी पर और चरदिवारी पर इससे धीरे से खीचा मतलब brush means it made a very small white mark it very small बहुत चोटा white mark tom tried again tom try मतलब कोशिस किया again मतलब tom पुना कोशिस किया another very small white mark another मतलब दूसरा very small बहुत चोटा white mark सफेद चिन बना दूसरा सब बहुत चोटा सफेद चिन बना tom sat down tom बैट गया and side heavily side मतलब गहरी साचे लेना heavily मतलब tom गहरी आये हैं भरा he took out all the things took मतलब लिया आउट बाहर all the things सभी वस्तों को और सभी वस्तों को बाहर निकाला that he had in his pocket जो अपने जेब में लिया हुआ था pockets मतलब जेब होता means he had some marbles इसके पास कुछ कंचे थे marbles मतलब जिसको गोली बोलते कंचे जो कांच का बना होता some pieces of string string means रसी वह कुछ रसी को टुकडों को बाहर निकाला and two or three broken toys two or three broken toys two or three broken toys मतलब टुटे हुए toys मतलब खिलोनों two or three टुटे हुए खिलोनों को बाहर निकाला no one bill white was the fence for these he thought वह सोचा no one मतलब कोई भी bill white was मतलब सफेदी the fence मतलब चारदिवार फार्दीज इसके लिए कोई भी चारदिवारी पर सफेदी नहीं करेगा वह सोचा कि इनके लिए कोई भी बच्चा चारदिवारी पर सफेदी नहीं करेगा no I must think of a better plan think मतलब सोचना चाहिए better plan और अच्छी योजना नहीं मुझे और अच्छी योजना सोचना चाहिए he thought and thought वह सोचा और सोचा soon जल्द ही he had an idea उसके मन में एक विचार आया he picked up his brush again pick up मतलब उठाया his brush को again मतलब पुना वह पुना अपने brush को उठाया begin working hard begin मतलब शुरू कर दिया working मतलब working hard मतलब कठेन परिशनम करना शुरू कर दिया Ben Rogers was coming down the street Ben Rogers coming मतलब आ रहा था down the street Ben Rogers नीचे सडक पर आ रहा था Tom pretended not to see him Tom pretended बहाना बनाया not to see me उसे न देखने का Tom उसे न देखने का भाना बनाया he worked harder than ever वह और भी कठेन परिशनम करने लगा Ben was eating an apple Ben eating मतलब means खा रहा था या अपल मतलब शेव Ben एक शेव को खा रहा था he looked very happy he looked very happy मतलब बहुत खुस वह बहुत खुस दिखता था he was pretending वह भाना बना रहा था pretend मतलब बहाना बना रहा था he was pretending वह बहाना बना रहा था that he was a big ship वह एक बड़ी जहाज है means वह जो चोटा बच्चा है Ben Rogers आ रहा है अपने आपको जहाज चोटा बच्चे चल देने आपको गाड़ी बना देते हैं कोई भी that he was a big ship वह एक बड़ी जहाज था and or he was rolling like one and or he was rolling like one he was giving orders means their orders in a loud voice jore ki आवाज jore ki आवाज में आदेश दे रहा था and or the ship was owing them ship मतलब जहाज owing मतलब आदेश समान रही थी he came up to tom came up मतलब आया to tom or tom के पास आया he rubbed his eyes rub मतलब रगड़ा his eyes अपनी आखो को अपनी आखो को रगड़ा why tom क्यों tom he cried in a great surprise he cried वह चिलाया in great surprise बहुत आश्चर के साथ चिलाया you are working तुम काम कर रहे हो tom said nothing tom ने कुछ नहीं कहा nothing means कुछ नहीं he went out with his white washing vintals मतलब लगा रहा his white washing मतलब अपनी सफेदी में वह अपनी सफेदी में लगा रहा He looked very interested in his work looked मतलब दिखता very interesting बहुत रूच दिखा था in his work अपने कार में वह अपने कार में बहुत रूच रिक दिखा रहा था tom tom you are working Ben drifted Ben drifted Ben ने दुराया टॉम, यू आर वर्किंग, तुम काम कर रहे हो, ओ, अरे, इट्स यू बेन, अरे बेन, तुम हो, I didn't notice you, मैंने तुम्हारा ध्यान नहीं दिया, I am just going for a swim, जस्ट मितला, अभी गोई मतलब, जा for a swim, मैं अभी तेरने के लिए जा रहा हूं, You don't want to come, तुम नहीं आना चाहते हो, Do you, क्या तुम आना चाहते हो, You like working, तुम्हें काम पसंद है, Don't you, क्या नहीं पसंद है, This is not working, कार नहीं है, Tom said quietly, Tom सान्ती पुरो का, and or he went on white washing, वो अपनी सफेदी करता रहा, Winter मतलब, किसी कार को जारी रखने, White washing means सफेदी, सफेदी करता रहा, Not work, कार नहीं है, Ben exclaimed, Ben ने आश्चर के साथ कहा, Not work, कार नहीं है, Oh, नहीं, No, अरे नहीं, No, नहीं, I like it, मैं इसे पसंद करता हूं, White washing is a fun, सफेदी एक मजाख है, या एक खेल है, You have never white wash of hands, क्या तुम सफेदी कभी, चरदी औरी, सफेदी कभी ने किये हो, Have you, क्या तुम किये हो, Well, अच्छा, No, नहीं, I haven't, मैंने नहीं किया है, For a time, कुछ समय के लिए, For a time, कुछ समय के लिए, Ben stood there watching Tom, Ben stand का second form होता है, stood, Ben stood there watching Tom, watching मतला देख रहा है Tom, Ben वहाँ खड़ा होकर, Tom को ध्यान पुर्वग देख रहा था, Tom paid no attention to him, Tom, उस पर ध्यान नहीं दे रहा था, All his attention, उसका पुरा ध्यान was given, दिया था to his work, अपनी कार में, वह अपना पुरा ध्यान अपनी कार में दिया हुआ था, At last, Ant में Ben said, Ben ने कहा, Let me white was a little, मुझे भी थोड़ा सफेदी करने दो, Late का प्रयोग किसी भी कार को करने देने के case में होता है, उसे हसने दो से नाचने दो, ऐसे, Let me white was a little, मुझे भी थोड़ा सफेदी करने दो, Oh, अरे no Ben, नही Ben, I am going to make this fan look fine, Fine मतलब अच्छा, दिखने में अच्छा, Fine मतलब अच्छा, Look मतलब दिखना, Fine मतलब अच्छा, मैं इसे दिखने में अच्छा बनाने जा रहा हूँ, I have promised Aunt Pali, Promise means वादा किया है, Aunt Pali, मनें Aunt Pali से वादा किया है, Besides, इसके अतरिक, It's interesting, यह रूची है, यह रूचकर है, Let me do just a little begged Ben, Ben ने प्राथना पुर्वक कहा, या Ben ने गिड़ गया, Let me do just, just मतलब अच्छा, a little, मुझे भी थोड़ा करने दो, No, नहीं, I am sorry Ben, मैं छमा चाहता हूँ Ben, लेकिन I can't, लेकिन मैं नहीं दे सकता, Aunt said, Aunt ने कहा है that, I must do it myself, मुझे इसे स्वयम करना चाहिए, If you do it, यदि तुम इसे करोगे, You will make a mistake, mistake means, गलती, तुमें गलती कर दोगे, You will spoil everything, spoil मतलब खराब कर दोगे, everything मतलब सब कुछ, तुम सब कुछ खराब कर दोगे, It's looking so nice now, So nice मतलब बहुत अच्छा है, यह दिखने में बहुत अच्छा है, I still not make a mistake, मैं गलती नहीं करूँगा, I still be careful, Careful means साउधान, मैं साउधान रहूँगा, You can have my apple if you let me, You have, तुम मेरा सेब ले सकते हो if you let me, यदि मुझे करने दो, तु बेन, Slimly means, धीरे धीरे unwillingly means, अनिच्छा पुरवग, Tom handed the brush to Tom, Handed means, sob दिया brush को to Tom, धीरे से अनिच्छा पुरवग, Tom ने brush को बेन को दे दिया, sob दिया, Ben worked hard, Ben ने कर्दिन परिष्णम किया, He soon grew hot, जल्दी वह गर्म हो गया, Soon मतलब जल्दी गर्म होना होता है, वह जल्दी गर्म हो गया, बट लिकिन, He went on working, वह कारी करता रहा, Ben means, किसी कारी को जारी रखने के संसे में किया जाते है, Tom sat there, Tom हो बैठा रहा, watching, देख रहा था, and eating Ben's apple, Ben के save को खा रहा था, When, जब Ben had done enough, जब Ben ने प्रयाप्त सफेदी कर लिया, Other boys came along, दूसरे लड़के भी आ गए, At first, सबसे पहले, they love a Tom, सबसे पहले वे Tom पर हशे, आए, जैसे Ben had done, जैसा कि Ben ने किया था, बट लेकिन सून, जल्दी ही, they were whitewashing the fence, जल्दी ही वे सफेदी करने लगे, Of course, वास्तों में, they had to pay Tom before he let them help him, Of course, वास्तों में, they had to pay, चुकाना पड़ा Tom, मतलब उन सभी को, Tom को कुछ देना पड़ा before, पहले he let them help him, उसकी सहाता करने से पहले, मतलब Tom की सहाता करने से पहले, उसको कुछ देना पड़ा, उन सभी को, they gave him their best thing, वे अपनी सबसे अच्छी वस्तों में दिये, 12 marbles, 12 कंचे दिये, और 3 soldier, एक टीन का सिपाही दिये, अकी, एक चौभी दिये, dog scholar, कुत्य का पट्टा दिये, the handle of knife, handle मतलब उन मुठिया, चाकू की मुठिया दिये, and और 4 pieces of orange, संतरिक चार टुकड़े दे, Tom had an easy time, Tom का बहुत असान समय था, बहुत अच्छा समय था, he did not work, वह कार नहीं किया, but लेकिन सून, जल्द ही the fence, चरदिवारी had 3 coats, 3 मतलब 3, means 3 मतलब 3, 3 मतलब 3 coats मतलब परत, of what was मतलब सफेदी आन एट, मतलब दिवार के लिए इट आया है, मतलब वह काम नहीं किया, लेकिन जल्द ही, चरदिवारी पर सफेदी की 3 परत हो गई, new medicine for Tom, Tom के लिए नहीं देवा, medicines मतलब देवा होती है, यहाँ पर, पार्ट का, यह chapter का, पार्ट नमर 2nd, यहाँ से स्टार्ट हो रहा है, यहाँ बीमार हो जाता है, Tom उसके बारे में, Tom was not feeling well, Tom was not, feeling मतलब महसूस का well, मतलब अच्छा, Tom अच्छा महसूस नहीं कर रहा था, he could not sleep as well as he used to, he could not sleep, वह नहीं सो सकता था, as well as, जैसे की he used to, जैसा की वह सोया करता, used to means, पहले जो इसा सोया करता था, वह नहीं छोस सकता था, he could not eat, वह नहीं खा सकता था, as much, उतना ज्यादा as he used to, जितना की वह खाया करता था, he did not want to run away from school, he want, चाहना run away, मतलब भागना from school, वह इसकुल से जाना भी नहीं चाहता था, कुछ बच्चे ऐसे होते हैं, जो बिमार होते हैं, लेकिन इसकुल से जाना नहीं चाहता, sometime, कुछ समय के लिए, he did not want to play, वह कुछ समय के लिए खेलना भी नहीं चाहता था, he was troubled and sad, troubled मतलब परसान था, the boy is ill, बच्चा बिमार है, अंट पाली थोट, अंट पाली ने सोचा, I must give him some medicine, मुझे उससे कुछ दवा देना चाहिए, अंट पाली was fond of all kinds of medicine, अंट पाली सभी परकार की दवाईयों की सौकीन थी, she had a lot of books, उनके पास बहुत सी किताबे थी, अंट इस सब्जेक्ट इस बिशे पर, मतलब दवा पर उनके पास बहुत सी किताबे थी, all art मतलब बहुत सा books, मतलब किताबे आंद इस बिशे पर, इस बिशे पर उनके पास बहुत सी किताबे थी, her newest idea was this, her मतलब उनका newest मतलब सबसे नया idea, picture was this, मुका सबसे नया बिचारिया था, वें चब अब वाय जाल, वाय जाल इल, जब एक बच्ट,